नमस्कार दोस्तों, GS Recipe के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम weeklycompilation के पार्ट सेवन में तीन दिसंबर से लेकर नौ दिसंबर के बीच में टोटल टेन इंपॉर्टेंट currentaffairs जो हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। उनको डिस्कस करने से पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट डेज़ के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले नेशनल डे यानी कि राष्ट्रीय दिवस में चार दिसंबर को हम भारतीय नौसेना दिवस मनाते हैं। छः दिसंबर को हम बी आर अंबेडकर जी की पुण्यतिथि मनाते हैं और सात दिसंबर को हम स्वतंत्र सेना झंडा दिवस मनाते हैं। अगर हम इंटरनेशनल डे की बात करें तो तीन दिसंबर को विश्व विकलांग दिवस या विकलांग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। पाँच दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस मनाया जाता है और पाँच दिसंबर को ही विश्व मृदा दिवस मनाया जाता है। सात दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस मनाया जाता है। आठ दिसंबर को बोधि दिवस मनाया जाता है और नौ दिसंबर को जो है वो अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस जो है वो मनाया जाता है। और क्वेश्चन डिस्कस कर, कल करने से पहले आज के कोट ऑफ द डे में हम देख लेते हैं कि क्या है। कोट ऑफ द डे में आज का कोट है कि सफलता खुशी की कुंजी नहीं है, खुशी सफलता की कुंजी है। यदि आप जो कर रहे हैं उससे प्यार करते हैं तो आप सफल होंगे। तो इसका मतलब ये है कि आप जो भी मेहनत कर रहे हैं उसको शिद्दत से मेहनत करते रहिए, आज नहीं तो कल जो सफलता है वो ज़रूर आपके कदम चूमेगी। तो आज की पहले न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। पहली न्यूज़ है गुजरात, गुजरात का गरबा नृत्य जो है वो यूनेस्को के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत प्रतिनिधि सूची में शामिल हो गया है। यूनेस्को ने बोत्सवाना के कसाने में अपनी अट्ठारहवीं बैठक के दौरान भारत के गुजरात राज्य के गरबा नृत्य को अपनी अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया है। यह जो सूची है उन सांस्कृतिक प्रथाओं, प्रदर्शन कलाओं, मौखिक परंपराओं, सामाजिक प्रथाओं, शिल्प और लोक कला रूपों का एक संग्रह है जिन्हें यूनेस्को द्वारा मानवता की विरासत के रूप में मान्यता दी गई है। ये देखिए न्यूज़ भी, द इंडियन एक्सप्रेस में भी न्यूज़ आई थी, टाइम्स ऑफ इंडिया में भी, हर जगह मतलब ये न्यूज़ जो है वो गूंज रही है। तो आप इसको ज़रूर याद रखिएगा। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है वनडे एग्जाम में कि आ, किस मतलब नृत्य को यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया है, तो आपको याद रखना है गरबा को शामिल किया गया है। और गरबा के अलावा चौदह अन्य सांस्कृतिक भारत की सांस्कृतिक विरासतें जो हैं वो यूनेस्को की सूची में शामिल है, जिसमें से इम्पॉर्टेंट में देखेंगे तो रामलीला भी शामिल है, वैदिक मंत्रोच्चार भी शामिल है, कुंभ मेला जो है वो भी शामिल है और दुर्गा पूजा जो होती है वो भी शामिल है। और अगर गरबा की बात की जाए तो इस नृत्य की खास बात यह है कि गरबा जो है वो दुनिया का सबसे लंबा और सबसे बड़ा जो है वो नृत्य उत्सव जो है वो माना जाता है। और इस उत्सव को मनाने का पर्पस क्या है? नारीत्व का जश्न मनाया जाता है। किसमें? गरबा में। आमतौर पर लोग इस नृत्य को खुशी और उत्सव से जोड़कर देखते हैं, हालांकि इसका असल अर्थ कुछ और होता है। दरअसल जो गरबा होता है, जिसे गरबों के नाम से भी जाना जाता है, प्रजनन क्षमता यानी कि फर्टिलिटी फर्टिलिटी का जश्न मनाता है और नारित्व यानी कि वुमेन हेड, वुमेनहुड, वुमेनहुड का सम्मान करता है। बात करें इसके नाम की तो इस, इस नृत्य का जो नाम है वो गरबा, संस्कृत का जो एक शब्द है गर्भ से लिया गया है। जो गरबा डांस है ना, संस्कृत का एक शब्द है गर्भ, गर्भ से ही एक शब्द लिया गया है गरबा। ठीक है, अब गुजरात की बात आई है तो कुछ गुजरात के बारे में भी जान लेते हैं। गुजरात के बारे में आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं कुछ बातें। गुजरात की जो स्थापना है वह 1 मई 1960 को इसका फॉर्मेशन जो है वह हुआ था। और गुजरात की जो इस समय कैपिटल है उसका नाम क्या है? उसका नाम है गांधीनगर। उसका नाम क्या है? गांधीनगर। और गुजरात की इस समय जो लार्जेस्ट सिटी है उसका नाम क्या है? उसका नाम है अहमदाबाद। और इस समय गुजरात में डिस्ट्रिक्ट की जो संख्या है वो कितनी है? डिस्ट्रिक्ट की कुल संख्या 33 है। और इस समय जो गुजरात के गवर्नर हैं उनका नाम है आचार्य देवव्रत। आचार्य देवव्रत जी जो हैं वो इस समय यहाँ के गवर्नर हैं। और इस समय चीफ मिनिस्टर जो गुजरात के हैं उनका नाम है भूपेंद्र भाई पटेल। भूपेंद्र भाई पटेल जी जो हैं वो इस समय यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, जो कि बीजेपी पार्टी से जो है वो बिलोंग करते हैं। और अगर लोकसभा की बात की जाए तो गुजरात में लोकसभा की कुल 26 सीटें, राज्यसभा की कुल 11 सीटें और विधानसभा की बात की जाए तो लेजिस्लेटिव असेंबली में जो है वो गुजरात में 182 सीटें जो हैं वो मौजूद हैं। तो ये गुजरात की कुछ स्टैटिक जानकारी हो गई। तो याद रखिएगा कि गुजरात के गरबा को जो है वो यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में शामिल कर लिया गया है। और अगले न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। अगला न्यूज़ क्या है? अगली न्यूज़ है कि भारत के विधानसभा चुनावों के कुछ परिणाम जारी हुए हैं। ठीक है, और कितने राज्यों में चुनाव थे? 5 राज्यों में चुनाव थे, छत्तीसगढ़ में, मिजोरम में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में और तेलंगाना में। और इन चुनावों की बात की जाए तो छत्तीसगढ़ में कुल 90 सीटें थीं, जिसमें से जो बहुमत यानी कि छत्तीसगढ़ में बीजेपी जीती है, है ना, तो इसकी जो सीटें थी वो कितनी थी? बहुमत छियालीस सीटें मिली हैं। मिजोरम की बात की जाए तो यहाँ की कुल सीटें 40 थी, जिसमें से बहुमत को 21 सीटें मिली हैं। मध्य प्रदेश की बात की जाए तो इसमें कुल 230 सीटें थी, जिसमें से बहुमत को 116 सीटें मिली हैं। और राजस्थान में जो सीटें थी वो कुल 200 थी, जिसमें से बहुमत को 101 सीटें मिली हैं। और तेलंगाना में जहाँ पे इंडियन नेशनल कांग्रेस की सरकार बनी है, इसमें सीटों की कुल संख्या 119 थी, जिसमें बहुमत को कुल 60 सीटें जो हैं वह मिली हैं। ठीक है, अब इन सब राज्यों की बात आई है तो इन सब राज्यों के कुछ स्टैटिक फैक्ट के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं तेलंगाना के बारे में। किसके बारे में? तेलंगाना के बारे में। तेलंगाना का जो फॉर्मेशन है वह 2 जून 2014 को इसका फॉर्मेशन हुआ था। ठीक है, किससे कटकर ये बना था? ये जो है आंध्र प्रदेश से, सॉरी हाँ, आंध्र प्रदेश से जो है वो कटकर ये बना था। और इसकी जो कैपिटल है उसका नाम क्या है? उसका नाम है हैदराबाद।
तेलंगाना की कैपिटल का नाम क्या है? हैदराबाद। और हैदराबाद भी यही यहाँ की क्या है? लार्जेस्ट सिटी है। क्या है? लार्जेस्ट सिटी। डिस्ट्रिक्ट यानी डिस्ट्रिक्ट की संख्या यहाँ पे कुल जिलों की संख्या तैंतीस है। और यहाँ पे इस समय जो गवर्नर है उनका नाम है तमिलिसई तमिलिसई सौंदरराजन सौंदरा राजन इस समय यहाँ के कौन है? गवर्नर है। और चीफ मिनिस्टर की बात की जाए तो अभी इंडियन नेशनल कांग्रेस कांग्रेस जीती है, तो कांग्रेस के ही सीएम यहाँ पे अभी रिसेंटली बने हैं। उनका नाम क्या है? उनका नाम है अनुमूला अनुमूला रे रेवनाथ रेवनाथ रेड्डी। ये जो हैं वो यहाँ के इस समय चीफ बन सीएम जो है वो बने हैं। इनका शॉर्टकट में नाम ए आर रेड्डी आप बोल सकते हो। तो याद रखिएगा तेलंगाना के जो इस समय चीफ मिनिस्टर बने हैं उनका नाम क्या है? उनका नाम है ए आर रेड्डी जी। और इस समय डिप्टी चीफ मिनिस्टर जो हैं वो कौन बने हैं? डिप्टी चीफ मिनिस्टर जो हैं वो मल्लू भाट भट्टी विक्रमरका विक्रमरका जी जो हैं वो इस समय यहाँ की डिप्यूटी डिप्यूटी जो हैं वो बनी है डिप्टी चीफ मिनिस्टर। और अगर लोकसभा की बात की जाए तो लोकसभा में यहाँ पे सत्रह सीटें हैं, राज्यसभा की कुल सीटों की संख्या सात है और लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधानसभा की सॉरी विधानसभा की कुल सीटों की संख्या कितनी है? चालीस। तो आप इन सब फैक्ट को याद रख सकते हैं। तेलंगाना के बाद दूसरा राज्य कौन सा है? दूसरा राज्य है राजस्थान। राजस्थान के बारे में भी कुछ डिस्कस कर लेते हैं। अभी राजस्थान का भी रिजल्ट आया है, क्योंकि जितने अभी चुनाव थे ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। राजस्थान की बात की जाए तो इसका जो फॉर्मेशन है वो तीस मार्च तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को इसका फॉर्मेशन हुआ था। इसकी जो कैपिटल और जो लार्जेस्ट सिटी है उसका नाम क्या है? उसका नाम है जयपुर, जिसको हम पिंक सिटी भी बोलते हैं। जयपुर को हम पिंक सिटी भी बोलते हैं, ये आप याद रखिएगा। और सवाई राजा जय सिंह के नाम पे जयपुर का नाम पड़ा है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की कुल संख्या कितनी है? पचास। इस पचास डिस्ट्रिक्ट में डिवीज़न की संख्या कितनी है? डिवीज़न की जो संख्या है वो कुल दस डिवीज़न की संख्या है। और इस समय गवर्नर राजस्थान के कौन है? उनका नाम है कलराज मिश्रा। कलराज मिश्र जी जो हैं वो इस समय यहाँ के गवर्नर हैं। इस समय जो चीफ मिनिस्टर है राजस्थान के, इस समय कोई चीफ मिनिस्टर नहीं है। कमलनाथ जी जो, जो थे उससे पहले थे, ठीक है। और इस समय वैकेंट है, बीजेपी जीती है तो बीजेपी का ही कोई यहाँ पे सीएम बनेगा। लोकसभा की बात की जाए तो लोकसभा की यहाँ पे 25 सीटें हैं, राज्यसभा की यहाँ पे 10 सीटें हैं और विधानसभा की जो है वो सीटों की संख्या कितनी है? विधानसभा की सीटों की संख्या 200 है। राजस्थान के बाद कौन सा आया? राजस्थान के बाद अब मिजोरम की बात कर लेते हैं। अब हेडिंग डालिएगा मिजोरम, इसके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट जान लीजिए। मिजोरम का जो फॉर्मेशन है वो 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को इसकी स्थापना हुई थी। इसकी जो कैपिटल है मिजोरम की उसका नाम है ऐजवाल। ऐजवाल जो है इसकी एक कैपिटल है। और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट यानी जिलों की कुल संख्या जो है वो 11 है। और इस समय यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है कंभा कंभमपति हरि बाहू, कंभम पति हरि बहू, ये जो है इस समय यहाँ के गवर्नर हैं। और यहाँ पे इस समय जो नए चीफ मिनिस्टर बने हैं उनका नाम क्या है? उनका नाम है लालडू लालडू होमा। याद रखिएगा कौन है? लालडू होमा। ये जो जिस पार्टी से बिलोंग करते हैं जेड सी एम जो भी है, ये जो पार्टी है ये चुनाव कुल, ये दूसरी बार ये चुनाव लड़ रही थी। पहली बार ये जो है ना 2018 में चुनाव लड़ी थी जहाँ पे ये हार गई थी। उसके बाद ये जो है दूसरी बार चुनाव लड़ रहे हैं और इन, इनकी पार्टी के जो हैं वो चीफ मिनिस्टर जो हैं वो बनाए जा रहे हैं। लोकसभा की बात की जाए तो मिजोरम में लोकसभा की कुल सीटें एक हैं, राज्यसभा की कुल सीट एक है और विधानसभा की कुल सीटों की संख्या 40 है। मिजोरम के बाद आते हैं मध्य प्रदेश के ऊपर। मध्य प्रदेश के ऊपर मध्य प्रदेश का जो फॉर्मेशन है वो 26 जनवरी 1950 को हुआ था और इसकी जो कैपिटल है, कैपिटल का नाम भोपाल है और इसकी जो लार्जेस्ट सिटी है, लार्जेस्ट सिटी का नाम इंदौर है। क्या है? इंदौर है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की कुल संख्या तिरपन है और इस तिरपन डिस्ट्रिक्ट में 10 डिवीज़न जो है वो शामिल हैं। और इस समय जो मध्य प्रदेश के गवर्नर हैं उनका नाम है मंगू भाई सी पटेल। मंगू भाई सी पटेल जी जो हैं इस समय यहाँ के गवर्नर हैं। और इस समय जो चीफ मिनिस्टर हैं कहाँ के, मध्य प्रदेश के, शिवराज सिंह चौहान जी हैं। कौन है? शिवराज सिंह चौहान जी हैं। और मध्य प्रदेश में बीजेपी जीती है और शिवराज सिंह चौहान जी जो हैं वो बीजेपी से रिलेटेड है, तो उम्मीद यही है कि इन्हीं को दोबारा मुख्यमंत्री जो है वो बना दिया जाएगा। यहाँ पे लोकसभा की कुल सीटों की संख्या उनतीस है, राज्यसभा की कुल सीटों की संख्या ग्यारह है और विधानसभा की कुल सीटों की संख्या जो है वो दो सौ तीस है। और एक और राज्य बचा है, उस राज्य का क्या नाम है? उस राज्य का नाम है छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ का जो फॉर्मेशन है वो एक, छत्तीसगढ़ का जो फॉर्मेशन है वो एक नवंबर सन 2000 को ये बना था। और किससे टूट के ये बना था? तो मध्य प्रदेश से टूट के जो है छत्तीसगढ़ अलग बना था। इसकी जो कैपिटल है उसका नाम है नवा रायपुर। नवा रायपुर जो है ये इसकी कैपिटल है। डिस्ट्रिक्ट की कुल संख्या 33 है, 33, जिसमें से 33 डिस्ट्रिक्ट में पाँच डिवीज़न में ये डिवाइड है। और यहाँ पे जो इस समय गवर्नर है उनका नाम है विश्वभूषण हरिश्चंदन। विश्वभूषण हरिश्चंद्रन जी जो हैं वो इस समय यहाँ के गवर्नर हैं। यहाँ पे जो सीएम का पद है इस समय वैकेंट है क्योंकि बीजेपी जीती ही उन्हीं की पार्टी से कोई ना कोई बनेगा। किससे? बीजेपी से। लोकसभा की कुल सीटों की संख्या 11 है यहाँ पर, राज्यसभा की कुल सीटों की संख्या 5 है और विधानसभा की कुल सीटों की संख्या 90 है यहाँ पे। कहाँ पर? छत्तीसगढ़ में। तो चुनाव से रिलेटेड जानकारी दे दी गई है और इसके जो स्टैटिक फैक्ट थे वो भी जो पूछे जा सकते हैं आपके एग्जाम में उनके बारे में डिस्कस कर लिया गया है। तो भारत के विधानसभा चुनावों के परिणाम जो है वो घोषित हो गए हैं पाँच राज्यों के। अगली न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। अगली न्यूज़ क्या है? अगली न्यूज़ है कि राज्यसभा में राज्यसभा में डाकघर विधेयक 2023 पारित और 125 साल पुराने भारतीय डाकघर अधिनियम जो है उसको निरस्त कर दिया गया। 4 दिसंबर 2023 को राज्यसभा में डाकघर विधेयक 2023 जो है वो पारित हुआ। इस विधेयक में 125 साल पुराने भारतीय डाकघर अधिनियम को निरस्त करने का प्रावधान किया गया है। इस बिल के कानून बनने के बाद अंग्रेजों के ज़माने का 125 साल पुराना पोस्ट ऑफिस कानून जो है वो समाप्त हो जाएगा। प्रचलित पोस्ट ऑफिस कानून अट्ठारह में बनाया गया था और 125 साल से चल रहा है पोस्ट ऑफिस कानून। और डाकघर विधेयक 2023 का जो उद्देश्य है वो डाकघरों को एक आधुनिक और कुशल सेवा प्रदाता के रूप में विकसित करना है। या जो विधेयक है वो डाकघरों को नई सेवाओं और उत्पादों को शुरू करने, अपनी वित्तीय प्रदर्शन में सुधार करने और ग्राहकों के लिए बेहतर सेवाएं प्रदान करने की अनुमति देगा। देखिए वेरियस न्यूज़ आउटलेट्स पे ये न्यूज़ बताई गई है। Rajya Sabha passes post office bill, parliamentary proceeding, Rajya Sabha passes post office bill to amend 125 year old Indian post office act, देश में बदलेगी डाकघरों की तस्वीर। वेरियस आउटलेट से ये जो न्यूज़ है वो बताई गई है। <clears throat> अब राज्यसभा, हाँ देखो, अब इसमें ये भी देख लीजिएगा कि इस विधेयक के कुछ प्रमुख प्रावधान दिए गए हैं। जैसे पहला प्रावधान है कि डाकघरों को पोस्टल सेवा प्रदाता के रूप में परिभाषित किया जाएगा। डाकघरों को वित्तीय सेवाएं, बीमा, जीवन बीमा और अन्य संबंधित सेवाएं प्रदान करने की अनुमति भी दी जाएगी। तीसरा, डाकघरों को सरकारी सेवाओं को प्रदान करने के लिए अधिकृत किया जाएगा और डाकघरों को अधिक स्वायत्तता भी दी जाएगी। ठीक है, और अगर राज्यसभा की बात आई है, ठीक है, ये कहाँ पे पारित हुआ है? ये राज्यसभा में पारित हुआ है। तो राज्यसभा की बात आई है तो कुछ राज्यसभा के भी बारे में जान लेते हैं कि राज्यसभा होता क्या है। राज्यसभा जो है वो upper house of the parliament of India होता है। ठीक है, इसका जो टर्म होता है किसका, हम ये बात कर रहे हैं राज्यसभा के बारे में। ठीक है, और इसका जो टर्म होता है, टर्म लिमिट जो होता है वो सिक्स ईयर का होता है। कितने? सिक्स ईयर्स का होता है। इस समय जो चेयरमैन है राज्यसभा के, उनका नाम क्या है? उनका नाम है जगदीप धनखड़ जी। क्या नाम है? जगदीप धनखड़ जी जो हैं इस समय यहाँ के चेयरमैन है। और कब से ये चेयरमैन है? ग्यारह अगस्त, ग्यारह अगस्त 2022 से ये चेयरमैन है। और चेयरमैन होता कौन है राज्यसभा का? राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है ना, वो हमेशा वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है। उसके बाद जो इस समय डिप्टी चेयरमैन है उनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह। उनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह जो हैं वो इस समय डिप्टी चेयरमैन है। कब से ये ये हैं? ये 9 अगस्त 2018 से डिप्टी चेयरमैन है। इस समय सेक्रेटरी जनरल जो हैं राज्यसभा के, उनका नाम है प्रमोद चंद्र।
प्रमोद प्रमोद चंद्र जो हैं वो इस समय मूडी, प्रमोद चंद्र मूडी जो हैं इस समय सेक्रेटरी जनरल हैं, जो कि 12 नवंबर 2021 से इस पद पर कार्यरत हैं। और लीडर ऑफ द हाउस जो है इस समय बीजेपी जो है उसकी तरफ, उनकी तरफ से कौन है? पीयूष गोयल जी हैं। कौन है? पीयूष गोयल जी जो हैं, जो एक कैबिनेट मिनिस्टर भी हैं बीजेपी की ओर से। और यह 14 जुलाई, 14 जुलाई 2021 से जो है ये लीडर ऑफ द हाउस हैं। Deputy leader of the house कौन है? उनका नाम है धर्मेंद्र प्रधान। क्या नाम है? धर्मेंद्र प्रधान। ये भी एक कैबिनेट मिनिस्टर हैं, बीजेपी पार्टी से हैं। और 17 दिसंबर, 17 दिसंबर 2022 से ये डिप्टी लीडर ऑफ हाउस हैं। लीडर ऑफ अपोजिशन इस समय कौन है? उनका नाम है मल्लिकार्जुन खड़गे। मल्लिकार्जुन खड़गे जी जो हैं वो इस समय लीडर ऑफ द अपोजिशन है, जो कि कांग्रेस से बिलोंग, पार्टी से बिलोंग करते हैं, जो कि 16 फरवरी, 16 फरवरी 2021 से इस पद पर कार्यरत हैं। और deputy leader of the opposition कौन है? उनका नाम है प्रमोद तिवारी। क्या है? कौन है? प्रमोद तिवारी जो हैं वो deputy leader of the opposition है। और ये कब से हैं? ये भी कांग्रेस से बिलोंग करते हैं। ये 13 मार्च, 13 मार्च 2023 से इस पद पर ये कार्यरत है। ठीक है, अगर राज्यसभा में सीटों की संख्या देखी जाए तो राज्यसभा में कुल सीटों की संख्या 245 है, जिसमें से 233 मेंबर जो होते हैं वो इलेक्टेड होते हैं। क्या होते हैं? इलेक्टेड होते हैं। और जो 12 मेंबर होते हैं वो नॉमिनेटेड होते हैं। क्या होते हैं? नॉमिनेटेड होते हैं। और किसके द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं? वो राष्ट्रपति के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा जो है वो नॉमिनेट किए जाते हैं। तो आज की तीसरी न्यूज़ क्या हो गई कि राज्यसभा में डाकघर विधेयक 2023 पारित किया गया और 125 साल पुराने भारतीय डाकघर अधिनियम को निरस्त किया गया। अगली न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। अगली न्यूज़ क्या है? अगली न्यूज़ है कि जम्मू कश्मीर आरक्षण और पुनर्गठन संशोधन बिल चर्चा में लिया गया। बहुत फेमस हुए अमित शाह जी, जैसे इन्होंने 370 हटाया था उसी तरीके से ये भी बिल इन्होंने पास किया। जम्मू कश्मीर आरक्षण संशोधन विधेयक 2023 और जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन संशोधन विधेयक 2023 को लोकसभा में चर्चा के लिए लाया गया। ठीक है, इन दोनों विधेयकों को सरकार द्वारा पेश किया गया था। जम्मू और कश्मीर आरक्षण संशोधन विधेयक 2023 में जम्मू और कश्मीर राज्य विधानसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण की सीटों की संख्या को बढ़ाने का प्रावधान किया गया। ठीक है, वर्तमान में जम्मू और कश्मीर विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए 6 सीटें और अनुसूचित जनजाति के लिए कोई सीटें आरक्षित नहीं थी। संशोधित विधेयक में क्या किया गया, अनुसूचित जाति के लिए 7 सीटें, किससे 6 से 7 सीटें कर दी गई, और जो अनुसूचित जनजाति के लिए जो कोई भी सीट नहीं थी, जो जीरो सीटें थी, वो कितनी सीटें और इनको दे दी गई, इनको नौ सीटें जो है वो और दे दी गई। तो मतलब छः से सात सीटें हो गई, इधर जीरो से नौ सीटें जो हैं वो आरक्षित कर दी गई हैं। अब जम्मू कश्मीर की बात आई है तो कुछ जम्मू कश्मीर के बारे में जान लेते हैं। जम्मू कश्मीर जो है वो पहले राज्य हुआ करता था, अब जम्मू कश्मीर जो है वो यूनियन टेरिटरी बन गया है। कब से? 31 अक्टूबर 2019 से जो है यह एक यूनियन टेरिटरी जो है वो बन गया है। जम्मू कश्मीर की जो कैपिटल है उसका नाम क्या है? जम्मू कश्मीर की कैपिटल का नाम है श्रीनगर। और मई से अक्टूबर के बीच में इसकी कैपिटल श्रीनगर रहती है और जम्मू में इसकी कैपिटल शिफ्ट हो जाती है कब? नवंबर से लेके अप्रैल के बीच में इसकी कैपिटल जो है वो जम्मू शिफ्ट हो जाती है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट यानी जिलों की कुल संख्या 20 है और इस समय जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जम्मू कश्मीर के, उनका नाम क्या है? उनका नाम है मनोज सिन्हा जी। उनका नाम क्या है? मनोज सिन्हा जी जो है इस समय यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। और लोकसभा में इसकी यहाँ की कुल सीटों की संख्या कितनी है? वो पाँच है। तो चौथी न्यूज़ क्या हो गई? चौथी न्यूज़ हो गई कि जम्मू कश्मीर आरक्षण और पुनर्गठन संशोधन बिल जो है वो चर्चा में लिया गया। ठीक है, जम्मू कश्मीर में कुछ फेमस प्लेसेस हैं, उनके नाम आप नोट डाउन कर सकते हैं। कभी-कभी वन डे एग्जाम में ये जो है वो पूछा जा सकता है। यहाँ पे एक फेमस पैलेस है लीडर वैली, जो कि यहाँ पे एग्जाम में पूछा जाता है। दूसरा है डल लेक, डल लेक भी पूछा जाता है कि कहाँ पर स्थित है। उसके बाद शालीमार गार्डन, कौन सा? शालीमार गार्डन जो है ये भी यहाँ की एक फेमस प्लेस है। वैष्णो देवी टेम्पल, वैष्णो देवी टेम्पल जो है वो भी कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में ही है। अमरनाथ गुफा यानी कि अमरनाथ केव जो है वो भी जम्मू और कश्मीर में है। गुलमर्ग जो है, गुलमर्ग जो है वो भी जो है जम्मू कश्मीर में है। तो चौथी न्यूज़ क्या हो गई? चौथी न्यूज़ हो गई जम्मू कश्मीर आरक्षण और पुनर्गठन संशोधन बिल जो है वो चर्चा में लिया गया। पांचवी न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। पांचवी न्यूज़ क्या है? पांचवी न्यूज़ बोल रहा है कि 6 दिसंबर को भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का अड़सठवां महापरिनिर्वाण दिवस जो है वो मनाया गया। ठीक है, अब इनके बारे में बी आर अंबेडकर साहब के बारे में कुछ जान लेते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी जो हैं, इनका जो जन्म है वह चौदह अप्रैल चौदह अप्रैल अट्ठारह सौ इक्यानवे को इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर जन्म हुआ था? महू में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे? महू, मध्य प्रांत, ब्रिटिश भारत के दौरान मध्य प्रांत नाम था। अब, अब जो है उसका नाम मध्य प्रदेश हो गया है। तो याद रखिएगा, अंबेडकर साहब का जो जन्म हुआ था वो मध्य प्रदेश में हुआ था। ठीक है, इनकी जो मृत्यु है वो 6 दिसंबर 1956 को इनकी मृत्यु हुई थी और डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रीय स्मारक नई दिल्ली भारत में भी स्थित है। समाधि स्थल जो है इनकी, उसको चैत्य भूमि बोला जाता है। क्या बोला जाता है? चैत्य भूमि, जो कि कहाँ पर है? मुंबई में है। और मुंबई कहाँ पे है? मुंबई है महाराष्ट्र में। जन्म का स्थान जो है, सॉरी, जन्म का जो नाम है अंबेडकर साहब का, उनके जन्म का नाम था भीवा। इनको लोग भीवा के नाम से भी बुलाते थे, इनको लोग भीम के भी नाम से बुलाते थे और इनको लोग भीमराव के नाम से भी बुलाते थे। राजनीतिक दल की बात की जाए तो तीन राजनीतिक दल इनके थे जिसमें ये शामिल थे। पहला दल था schedule caste foundation, sorry schedule caste federation, schedule caste federation जो है ये पहली इनके राजनीतिक दल थी। दूसरी राजनीतिक दल स्वतंत्र लेबर पार्टी, स्वतंत्र लेबर पार्टी इनकी दूसरी राजनीतिक दल की पार्टी थी। और तीसरी जो है वो भारतीय रिपब्लिकन पार्टी, भारतीय रिपब्लिकन जो है पार्टी जो है वो इनकी तीसरी राजनीतिक दल की पार्टी थी। इनके व्यवसाय की बात की जाए तो इनका जो व्यवसाय था वो ये एक वकील थे। क्या थे? वकील थे। वकील के साथ साथ ये प्रोफेसर भी थे, प्रोफेसर के साथ साथ ये राजनीतिज्ञ भी थे। क्या थे? राजनीतिज्ञ भी ये थे। अगर पेशे की बात की जाए तो ये पेशे से विधिवेत्ता भी थे, अर्थशास्त्री भी थे, राजनीतिज्ञ भी थे, शिक्षाविद भी थे, दार्शनिक भी थे मतलब फिलोसफर, लेखक भी थे यानी कि राइटर, पत्रकार यानी कि जर्नलिस्ट, समाजशास्त्री यानी सोशोलॉजिस्ट, मानव मानव विज्ञानी भी थे ये, शिक्षाविद भी थे, धर्मशास्त्री भी थे, इतिहासविद भी थे, प्रोफेसर भी थे, संपादक भी थे। मतलब जो भी काम करना चाहिए ये सब करते थे, इतने टैलेंटेड आदमी थे। इन्होंने ये हिंदू धर्म में पैदा हुए थे, लेकिन अपने अंतिम समय में इन्होंने बौद्ध धर्म को जो है वो स्वीकार कर लिया था। किसको? बौद्ध धर्म को इन्होंने स्वीकार कर लिया था। पुरस्कार की बात की जाए तो इनको कई पुरस्कार मिले हैं, जिसमें से कुछ इंपॉर्टेंट पुरस्कार की बात की जाए तो बोधिसत्व एक पुरस्कार जो है, क्या है? बोधिसत्व का जो पुरस्कार है 1956 में इनको मिला था। दूसरा भारत रत्न जो है वो इनको 1990 में मिला था। और पहले Columbian ahead of their time 2004 में इनको प्रदान किया गया था। द ग्रेटेस्ट इंडियन पुरस्कार 2012 में इनको जो है वो प्रदान किया गया था। ठीक है, ये थे भीमराव अंबेडकर जी। भीमराव अंबेडकर जी 6 दिसंबर 2023 को Bharat Ratna doctor B R Ambedkar ji को उनके अड़सठवें दिवस पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने नई दिल्ली में संसद परिसर में इनको जो है पुष्पांजलि अर्पित की। इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, केंद्रीय मंत्री, राज्य मंत्री, राज्यपाल, मुख्यमंत्री और अन्य गणमान्य व्यक्तियों ने भी बाबा साहेब जी को श्रद्धांजलि दी। इनका जो जन्म है मैंने पूरा बता दिया। इन्होंने कोलंबिया विश्वविद्यालय, लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से कानून और अर्थशास्त्र में डायरेक्टरेट की उपाधि जो है वो हासिल करी थी। भारत की आज़ादी के बाद बाबा साहब अंबेडकर भारत के पहले कानून मंत्री भी बने थे। उन्होंने भारतीय संविधान के निर्माण में बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। जो एक कमेटी बनी थी ना संविधान बनाते समय, जिसका नाम है ड्राफ्टिंग कमेटी, ड्राफ्टिंग कमेटी को जो हेड कर रहे थे ना वो कौन थे? वो doctor B R Ambedkar ji ही थे। तो पांचवी न्यूज़ क्या हो गई कि 6 दिसंबर को Bharat Ratna doctor B R Ambedkar ji का अड़सठवां महापरिनिर्वाण दिवस जो है वो मनाया गया। आज की छठवीं न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। छठवीं न्यूज़ क्या है?
सिक्स न्यूज़ में है भारत के पूर्वी तट को प्रभावित करने वाला चक्रवात, चक्रवात मिचाउंग एक चक्रवाती तूफान जो है वो आया है। चक्रवात मिचाउंग जो है एक चक्रवाती तूफान था जिसने 1 दिसंबर, कब? 1 दिसंबर 2023 को भारत के पूर्वी तट, देखो ये भारत का नीचे पेनिनसुलर इंडिया है, ये आपका हो जाएगा पूर्वी तट, ये क्या हो जाएगा? पूर्वी तट, और ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा पश्चिमी तट। क्या हो जाएगा? पश्चिमी तट। इसको हम इंग्लिश में ईस्टर्न घाट भी बोलते हैं और इसको हम वेस्टर्न घाट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वेस्टर्न घाट। और इसमें राज्य देखोगे तो ऊपर से अगर स्टार्ट करोगे तो इधर उड़ीसा, उसके इधर देखोगे तो छत्तीसगढ़, फिर इसी से उड़ीसा से सटा हुआ आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश के बाद आपका आ जाएगा तमिलनाडु, नीचे तमिलनाडु। तो इस ये जो चक्रवात है ये पूर्वी तट में आया है, तो ये इन्फेक्ट किसको ज़्यादा करेगा? आंध्र प्रदेश में आके टकराएगा, यहाँ पे ज़्यादा नुकसान करेगा। तमिलनाडु में आएगा, यहाँ पे नुकसान करेगा, और ऊपर जाएगा तो उड़ीसा में भी आ सकता है, है ना। लेकिन ज़्यादा जो नुकसान इसने किया है वो आंध्र प्रदेश में नुकसान किया है और तमिलनाडु में इसने नुकसान किया है, ठीक है। दक्षिणी प्रशांत महासागर में एक उष्णकटिबंधीय अवसाद के रूप में विकसित हुआ था और तेज़ी से एक चक्रवात में ये विकसित हो गया। और तूफान ने 30 नवंबर, कब? 30 नवंबर 2023 को आंध्र प्रदेश के तट से जो है ये टकराया था। और तट से टकराने के बाद देखो ये जो है ऐसे मैप है, ये सबसे पहले आंध्र प्रदेश में टकराया, आंध्र प्रदेश में टकराने के बाद फिर ऊपर की ओर नहीं गया, ये नीचे की ओर आया। और नीचे क्या स्थित था? नीचे था तमिलनाडु। पहले आंध्र प्रदेश में तबाही मचाई, फिर उसके बाद इसने जाके तमिलनाडु में भी तबाही मचाई है, ठीक है। कुछ तथ्य जो हैं इस चक्रवात से रिलेटेड दिए गए हैं कि क्या-क्या हुआ था। आंध्र प्रदेश में कम से कम 12 लोगों की मौत बताई जा रही है और 100 से अधिक लोग घायल भी हुए हैं। तमिलनाडु में कम से कम 5 लोगों की मौत हो गई है और 50 से अधिक लोग घायल हुए हैं। आंध्र प्रदेश में 10,000 से अधिक घर जो है वो ध्वस्त हो चुके हैं। तमिलनाडु में 5,000 से अधिक घर ध्वस्त हो चुके हैं। आंध्र प्रदेश में 20,000 से अधिक एकड़ फसल की बर्बाद हो चुकी है। तमिलनाडु में 10,000 से अधिक एकड़ की जो फसल है वो क्षतिग्रस्त हो चुकी है। तो बहुत खतरनाक था। और याद रखिएगा कि जो चक्रवात का नाम है, अलग-अलग देश जो है वो नाम रखते हैं। जैसे साउथ ईस्ट की बात करोगे तो हर एक मतलब कंट्री जो है अपनी तरफ से नाम जो है वो प्रपोज करता है और नंबरिंग से जो चक्रवात आते जाते हैं और जो पहले ही नाम दिया रहता है उसी नाम से इसको नाम रख दिया जाता है, ठीक है। तो छठवीं न्यूज़ क्या है? छठवीं न्यूज़ है भारत के पूर्वी तट को प्रभावित करने वाला चक्रवात मिचाउंग जो है अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तट से टकराया है। सातवीं न्यूज़ की बात करते हैं। सातवीं न्यूज़ क्या है? सातवीं न्यूज़ है कि पहला सर्वेक्षण पोत वृहद सांध्यक, याद नाम याद रखिएगा, सांध्यक, भारतीय नौसेना को जो है वो सौंपा गया। पहला सर्वेक्षण यानी कि सर्विलांस एक तरीके से नज़र रखने के काम इसका रहेगा। पहले सर्वेक्षण पोत वृहद संध्यांक यार्ड तीस पच्चीस का निर्माण जो है वो Garden Reach Shipment and Engineers यानी कि जी आर एस ई कोलकाता द्वारा किया गया था। इसका जो निर्माण है वो 12 मार्च 2019 को इसका आरंभ हुआ था और इसे 4 दिसंबर 4 दिसंबर 2023 को भारतीय नौसेना को सौंप दिया गया था। सांध्यक की विस्थापन जो क्षमता है वो लगभग 3400 टन की बताई जा रही है। इसकी जो कुल लंबाई है वो 110 मीटर की है और सांध्यक अत्याधुनिक हाइड्रोग्राफिक उपकरणों से युक्त है, जिनमें डाटा अधिग्रहण, प्रसंस्करण प्रणाली, स्वायत्त अंडर वाटर वाहन, रिमोट चालित वाहन, डीजीपीएस, क्या DGPS, long range positioning system, digital side scan sonar शामिल है। इसका उपयोग बंदरगाहों तक पहुँचने वाले मार्गों का सर्वेक्षण करने और नौवहन चैनलों मार्गों का निर्धारण करने के लिए किया जाएगा। दो डीजल इंजनों द्वारा संचालित यह जो पोत है वो 18 समुद्री मील से अधिक की गति प्राप्त करने में सक्षम बताया जा रहा है। तो आज की सातवीं न्यूज़ क्या हो गई? सातवीं न्यूज़ हो गई कि पहला सर्वेक्षण पोत वृहद जो है सांध्यक भारतीय नौसेना को जो है वो सौंपा गया। आज की आठवीं न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। आठवीं न्यूज़ क्या है? आठवीं न्यूज़ है कि भारतीय मूल की उपन्यासकार मीरा चंद जी को सिंगापुर का सर्वोच्च कला सम्मान जो है वो मिला है। देखिए वेरियस न्यूज़ आउटलेट में ये बताया गया है, टाइम्स ऑफ इंडिया में, द प्रिंट में, चेतना मंच में, पीटीआई में, हर जगह जो है ये न्यूज़ फैल रही है। तो अब इस न्यूज़ के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। भारतीय मूल की उपन्यासकार जो हैं जिनका नाम मीरा चंद जी है, इनको सिंगापुर के सर्वोच्च कला सम्मान यानी कि कल्चरल मेडलियन से सम्मानित जो है वो किया गया है। नाम याद रखिएगा इसका क्या है, कल्चरल मेडलियन जो है इसका नाम है। इससे जो है इनको सम्मानित किया गया। मीरा चंद जी जो हैं वो स्विस भारतीय माता पिता की संतान है, ठीक है, मतलब माता जो है वो स्विस थी और जो पिता थे वो भारतीय थे। इनका जो जन्म है 1942 में भारत में कानपुर में हुआ था। कहाँ पर? भारत के कानपुर में हुआ था। उन्होंने अपनी शिक्षा जो है वो ब्रिटेन में पूरी की। उनका पहला जो उपन्यास था उसका नाम था द सन ऑफ फायर, 1970 में प्रकाशित किया गया था। इसके बाद उन्होंने कई अन्य उपन्यास भी लिखे जिनमें the mystic fire, the tiger one, the heart of the dragon, the white night आदि इनके ग्रंथ उपन्यास जो हैं वो शामिल हैं। उनके उपन्यासों को कई पुरस्कारों से सम्मानित भी किया गया, जिनमें से उन्नीस सौ सत्तानवे में इन्हें हो मिनफोक पुरस्कार भी जो है वो प्रदान किया गया था। इनकी कुछ पुस्तकों के, कुछ उपन्यासों के नाम दिए गए हैं, आप इसको जाके देख सकते हैं, ठीक है। अब सिंगापुर की बात आई है जिसने इनको ये सर्वोच्च सम्मान प्रदान किया है। सिंगापुर की बात आई है तो इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखो सिंगापुर जो है ना, मैप तो इसमें लगा नहीं है, नहीं तो मैं दिखा देता। सिंगापुर जो है जैसे आ, इधर से आपका इंडियन ओशियन है, इधर से आपका जो येलो सी वाला है, कौन सा, पैसिफिक ओशियन वाला, इन दोनों को ऐड करने के लिए ऊपर आइलैंड है, नीचे आइलैंड है और बीच में एक स्टेट गया है, मतलब जलसंधि गई है, और उस स्टेट का नाम है स्टेट ऑफ मलक्का। उस स्टेट का क्या नाम है? उस स्टेट का नाम है मलक्का, जो सबसे वेस्ट मानी जाती है एक तरीके से। तो स्टेट ऑफ मलक्का के जस्ट ऊपर ना एक छोटा सा देश है, उसका नाम क्या है? उसका नाम है सिंगापुर। सिंगापुर इतना छोटा देश है कि इसकी कोई कैपिटल नहीं है, इसलिए कैपिटल इसकी देश का नाम भी सिंगापुर है और इसकी कैपिटल भी सिंगापुर ही बताई जाती है। ठीक है, इसकी जो ऑफिशियल लैंग्वेज है वो बताई जाती है इंग्लिश, मलय। मलय यहाँ की एक लैंग्वेज है वो बोली जाती है मलय। ठीक है, मंदारिन यानी कि चाइना की भाषा भी यहाँ बोली जाती है। और सबसे अजीब बात यह है यहाँ पे तमिल भी बोली जाती है। कौन सी? तमिलनाडु वाली तमिल जो है यहाँ पे बोली जाती है। अगर नेशनल लैंग्वेज की बात की जाए तो मलय जो है यहाँ की नेशनल लैंग्वेज है, लेकिन बोली सब जाती है, इंग्लिश भी बोली जाती है, मंदारिन भी बोली जाती है, तमिल भी बोली जाती है। अगर इथनिक ग्रुप की बात की जाए कि यहाँ पे कौन से रिलीजियस के लोग ज़्यादा रहते हैं, तो चाइन thirty one point one percent जो है यहाँ पे बुद्धिज़्म को फॉलो किया जाता है। किसको? बुद्धिज़्म को जो है वो फॉलो किया जाता है। बीस परसेंट लोग अपना कोई रिलीजन बताते ही नहीं है, मतलब वो मानते हैं कि वो भगवान में विश्वास नहीं करते। अट्ठारह परसेंट लोग जो हैं वह क्रिश्चियनिटी को मानते हैं। पंद्रह दशम पंद्रह परसेंट लगभग लोग इस्लाम को मानते हैं। आठ परसेंट लोग जो है वो ताओइज़्म को मानते हैं। पाँच परसेंट लोग जो है वो हिंदुज़म को मानते हैं, मतलब हिंदू होने को मानते हैं। और कुछ एक परसेंट के करीब लोग जो हैं वो अलग अलग मानते रहते हैं। अगर इथनिक ग्रुप की बात की जाए कि यहाँ पे कौन कौन से लोग ज़्यादा रहते हैं, तो यहाँ बताया जा रहा है कि 74 परसेंट लोग जो है वो चाइनीज़ के यहाँ पे हैं, मतलब चाइना के लोग रहते हैं। नाइन परसेंट जो है यहाँ पे वो इंडियन आपको मिल जाएंगे और लगभग चौदह परसेंट लोग जो है यहाँ के लोकल यानी कि मलय पीपल होते हैं। ठीक है, और चार परसेंट लोग माना जाता है कि अलग अलग देश से आके सेटल हुए रहते हैं। गवर्नमेंट की बात की जाए तो सिंगापुर की जो गवर्नमेंट है वो यूनिटरी डोमिनेंट गवर्नमेंट है और पार्टी पार्लियामेंट्री रिपब्लिक यहाँ पे होता है। प्रेसिडेंट का नाम काफ़ी लंबा है, आप लोग नाम नोट कर सकते हैं। प्रेसिडेंट का नाम है थारमन थारमन शनमुगरत्नम, शनमुगरत्नम यहाँ के इनके क्या नाम है, प्रेसिडेंट का नाम है। अगर पीएम की बात की जाए तो Lee Hsien Loong, Lee Hsien Loong जो है यहाँ के प्राइम मिनिस्टर का नाम है। ठीक है, और यहाँ पे करेंसी मतलब सिंगापुर में कौन सा करेंसी चलती है, तो सिंगापुर डॉलर जो है वो यहाँ की करेंसी जो है वो बताई जाती है। तो आठवीं न्यूज़ क्या हो गई? आठवीं न्यूज़ हो गई कि भारतीय मूल की भारतीय मूल की उपन्यासकार मीरा चंद जी को सिंगापुर का सर्वोच्च कला सम्मान जो है वो प्रदान किया गया। आज की नौवीं न्यूज़ की ओर बढ़ती हैं। नौवीं न्यूज़ क्या है? नौवीं न्यूज़ है कि दुनिया के पहले पोर्टेबल अस्पताल का उद्घाटन जो है वो किया गया है। इसका उद्घाटन जो है वो कर दिया गया है। दुनिया के दुनिया के पहले पोर्टेबल अस्पताल का उद्घाटन 2 दिसंबर 2023 को भारत के हरियाणा राज्य के गुरुग्राम शहर में किया गया है। इस अस्पताल का जो नाम है वो आरोग्य मैत्री एंड क्यूब बताया जा रहा है। इस अस्पताल का जो निर्माण है वो भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय और राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद ने मिलकर किया है। आरोग्य मैत्री एंड क्यूब एक पोर्टेबल अस्पताल है। पोर्टेबल का मतलब समझ रहे हो ना, एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित किया जा सकता है। ये एक पोर्टेबल अस्पताल है जिसे हवाई जहाज़ या ट्रक से कहीं भी ले जाया जा सकता है। यह जो अस्पताल है वो बहत्तर क्यूब्स से बना है और प्रत्येक क्यूब में अलग प्रकार की सुविधा होती है, जैसे कि ओपीडी, आईसीयू, ऑपरेशन थिएटर आदि जो है इसमें शामिल होते हैं। इस अस्पताल में बताया जा रहा है कि कुल 200 मरीजों का इलाज किया जा सकता है। इस अस्पताल का जो उद्देश्य है वो प्राकृतिक आपदाओं, युद्धों या अन्य आपात स्थितियों में लोगों को चिकित्सा सहायता जो है वो प्रदान करना है। या जो अस्पताल है वो दुर्गम क्षेत्रों में भी चिकित्सा सुविधाएँ प्रदान करने में मदद कर सकता है, ऐसा बताया जा रहा है। ये देखिए एआईआर में ये न्यूज़ आई थी, ठीक है। इसके कुछ लाभ हैं जो दिए गए हैं कि सबसे बढ़िया लाभ ये है कि इसको एक जगह से दूसरी जगह जो है आसानी से ले जाया जा सकता है। जैसे कहीं पे बाढ़ आई, वहाँ पे अस्पताल जो है वो ध्वस्त हो गया, तो हेलीकॉप्टर के माध्यम से, एरोप्लेन के माध्यम, हेलीकॉप्टर तो नहीं लेकिन एरोप्लेन के माध्यम से इसको एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट किया जा सकता है, है ना। तो एक तरीके से बना बनाया वहाँ पे हॉस्पिटल पहुँच जाएगा, तो इलाज करने में जो है वो आसानी होगी। अब हरियाणा में ये लॉन्च हुआ है तो हरियाणा की बात आई है तो थोड़ा सा हरियाणा के बारे में भी जान लेते हैं। हरियाणा का जो फॉर्मेशन है वो एक नवंबर उन्नीस को ये बना था और ये इससे पहले ये किसका पार्ट था? इससे पहले जो है ये पंजाब का पार्ट था। कहाँ का? ये पंजाब का पार्ट था। इसकी जो कैपिटल है, कैपिटल का नाम चंडीगढ़ है। कैपिटल का नाम क्या है? कैपिटल का नाम है चंडीगढ़। इसकी जो लार्जेस्ट सिटी है उसका नाम है फरीदाबाद। उसका नाम क्या है? उसका नाम है फरीदाबाद। डिस्ट्रिक्ट यानी जिलों की कुल संख्या 22 है। 22 जिलों में सिक्स डिवीज़न जो है वो शामिल हैं। और इस समय जो गवर्नर है हरियाणा के, उनका नाम है बंदारू दत्तात्रेया। बंदारू दत्तात्रेया इस समय यहाँ के गवर्नर हैं। अगर चीफ मिनिस्टर की बात की जाए तो यहाँ पे इस समय जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम उनका नाम है मनोहर लाल खट्टर। मनोहर लाल खट्टर जी जो हैं यहाँ के इस समय मुख्यमंत्री हैं, जो कि बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं। डिप्टी चीफ मिनिस्टर कौन हैं यहाँ पे? उनका नाम है दुष्यंत चौटाला। उनका नाम क्या है? उनका नाम है दुष्यंत चौटाला।
ठीक है, जो कि J I J T P party से बिलोंग करते हैं। लोकसभा की लोकसभा की कुल सीटों की संख्या दस है, राज्यसभा की कुल सीटों की संख्या पाँच है और विधानसभा के कुल सीटों की संख्या जो है वो नब्बे है। तो आज की नौवीं न्यूज़ क्या हो गई? आज की नौवीं न्यूज़ है कि दुनिया के पहले पोर्टेबल अस्पताल का उद्घाटन जो है वो हरियाणा में किया गया है। और आज की अंतिम न्यूज़ यानी कि दसवीं न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। दसवीं न्यूज़ क्या है? दसवीं न्यूज़ है कि इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम 2023 का जो है वो आयोजन किया गया है। इंटरनेट गवर्नेंस फोरम IGF एक बहु बहुहितधारक मंच है जो विभिन्न समूहों के प्रतिनिधियों को एक साथ लाता है, जो कि इंटरनेट से संबंधित सार्वजनिक नीति के मुद्दों पर चर्चा करने के लिए सभी को एक समान मानता है। इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम 2023 2023 यानी कि IIGF 2023 एक हाइब्रिड इवेंट है जो कि 5 दिसंबर को जो है वो आयोजित किया गया था। दिल्ली में जो भारत मंडपम जो अभी बना हुआ है ना, मैंने एक रील जो है बना के मैंने बताया था, मंडपम जो है उसकी मतलब उद्घाटन कर दिया गया था, तो वहीं पे इसका इवेंट जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया था। 2021 और 2022 में IIGF के पहले दो संस्करणों को सफलतापूर्वक आयोजित करने के बाद IIGF का तीसरा संस्करण जो है, जिनका थीम था आगे बढ़ना, भारत के डिजिटल एजेंडे को कैलिब्रेट करना, इसके विषय के तहत आयोजित किया गया था। कब किया गया था? 5 दिसंबर को आयोजित किया गया था। तो ये न्यूज़ है, <clears throat> ठीक है। फोरम में भारत सरकार के विभिन्न मंत्रालयों और विभागों, इंटरनेट सेवा प्रदाताओं, उद्योग संगठनों, गैर सरकारी संगठनों, शिक्षाविदों और अन्य हितधारकों के प्रतिनिधियों में इन्होंने भाग लिया और फोरम में कुल 12 सत्र आयोजित किए गए थे। कितने? कुल 12 सत्र जो है वो आयोजित किए गए थे और कई विषयों पर जो है वो चर्चा हुई थी। ठीक है, ये देखिए न्यूज़ दिया गया है। India internet governance forum IIGF 2023 जो है वो अभी न्यू दिल्ली को 5 दिसंबर को न्यू दिल्ली में जो है वो लॉन्च किया गया था। इसका ये जो लोगो है याद रखिएगा, कभी-कभी वनडे एग्जाम में ये लोगो पूछ लेते हैं, है ना, तो इसको भी जो है वो याद रखिएगा। वाईफाई बना हुआ है, हाथ भी बना हुआ है। तो ये वीडियो कैसी लग रही है, ये जो सीरीज चल रही है कैसी लग रही है आपको, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। और ये जो वीडियो चल रही है इसकी जो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहाँ पर जाके आप इसको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा पॉलिटी हिस्ट्री की जो सीरीज़ थी वो टोटल 98 वीडियोज़ में एंशियंट और मेडाइवल हिस्ट्री के सारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो डिस्कस किए जा चुके हैं, आप उनको जो है जाके देख सकते हैं। और जो ये पॉलिटी की जो सीरीज़ है वो गोइंग ऑन है, मतलब अभी चल रही है, आप धीरे धीरे इसके वीडियो आते रहेंगे और जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं, पी वाई क्यूज़ हैं, उनको सब डिस्कस कर लिया जाएगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद।